नमस्कार मैं हूँ शायका वरुन गांधी ने भारती तिरंगे को लेकर क्या ट्वीट किया और शेशी धरूर ने तिरंगे के बहाने विरोधियों पर कैसे निशाना साधा अमेरिकी संसत भवन कैपिटोल बिल्डिंग में हंगामे की तस्वीरों को दुनिया ने देखा राश्पति ट्रंप समर्थकों ने जम कर हंगामा किया आपको बता दे बड़ी संख्या में अमेरिकी राश्पति ट्रंप समर्थक अमेरिकी संसत के बाहर परदशन कर रहे थे परदशनकारी अपने हाथ में अमेरिकी जंडा लिये हुए थे अमेरिकी जंडा लिये इन पर्दशन कारियों के बीच भारतिय तिरंगा भी लहराता दिखा इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है अमेरिकी पर्दशन में भारतिय तिरंगा लहराय जाने पर वरुन गांधी ने सक्त एतराज जदाया है वरुन गांधी ने वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा वहाँ पर भारतिय जंडा क्यूं है यह एक ऐसी लड़ाई है जिसमें हमें निशीत रूप से शामिल होने की जुरूरत नहीं थी पुर्व केंद्री मंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता शशी थरूर ने वरुन गांधी के ट्वीटर पर तंच कस्ते हुए कहा कई भारतिय ट्रम समर्थक की मानसिकता वाले हैं उन्होंने लिखा दुर्भागे से भारत में भी कुछ ऐसे ही मानसिकता वाले लोग है जो गर्व के साथ तिरंगे का इस्तेमाल एक हथियार के रूप में करते हैं उन सभी को देश दुरोही घोशित कर बदनाम करते हैं जो उनसे असेहमत होते हैं वही वह जंडा हम सभी के लिए एक चेतामनी हैं इसके जवाब में वरुन गांधी ने लिखा इन दिनों अपने देश में अपने गौरव का प्रदिशन करने के लिए हमारे ध्वज का उप्योग करने वाले भारतियों का उपहास उड़ाना बहुत आसान हो गया है जबकि नापाक उदेशों के लिए राष्ट द्वज का उप्योग करना बहुत आसान हो गया है दुर्भागे से अधिकांश उदारवादियों ने भारत में राष्ट विरोधी विरोध प्रदिशन जैसे जियन्यू में हुए थे प्रदिशन के दौरान तिरंगे के दुरुपयों की चेतावनियों को भी नजर अंदाज कर दिया है तिरंगा हमारे लिए गर्व का प्रतीक है और हम बिना किसी मानसिक्ता के इसका सम्मान करते हैं वरुन गांधी इतने पर ही नहीं रूखे वरुन गांधी ने एक स्क्रीन शॉर्ट शेयर किया जिसमें कथी तौर पर क्यापिटोल हिल में तिरंगा फैराने वाला व्यक्ती शेश्ची धरूर के साथ लंच का लुथ उठाता दिख रहा है वरुन ने अमेरिकी शक्स का फोटो शेयर करते हुए धरूर पर निशाना साधा कि कैपिटोल बिल्डिंग के पास पिरंगा लहराने वाला उनका मित्र था वरुन गांदी ने आगे लिखा प्रिय शेश्ची धरूर अब जब हम जानते हैं कि यह चाटुकार आपका इतना प्रिय दोस्थ था तो कोई यह कैसे नहीं समझे कि इस तबाही के पीछे आप और आपके सहयोगी चुपके से पीछे खड़े नहीं थे हाला कि शेशी धरूर ने इस आरोप का खंडन किया धरूर ने लिखा इससे पूरी तरह से खारिच करता हूँ क्या आप हर शुपचिंतक के कारियों के लिए खुद को जिम्मेदार मानते हैं मैं अपने देश के प्रिय जंडे को शर्मनाक अमेरिकी भीड में लाने के किसी भी परियास की निंदा करता हूँ आपको बता दे बुद्वार को अमेरिकी संसत के दोनों सदनों की बैठक बुलाए गई थी ताकि जो बैडन की जीत को प्रमानित किया जा सके और सता हस्तांतरं का प्रक्रिया शुरू किया जा सके लेकिन ट्रम्प समर्थकों ने उसे बा झाल